Hello everyone, welcome to my YouTube channel polyelectika and also welcome to our new lecture, Lecture-8. Last classes में हमने wiring की कुछ डिटेलिंग देखे, जैसे कि जैसे कि wiring, wiring का टाइप्स, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, cleat wiring, wooden casing and capping wiring, lead sheath wiring, batten wiring और कंडक्ट wiring. तो इन पांच तरीके के wiring को हम लोग पिछले क्लासेस में कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद हम लोग इन सारे wirings में comparison करेंगे, जो कि ये डिसाइड करेगा कि कौन सी तरीके की wiring किस चीज़ में अच्छी है, किस चीज़ में ख़राब है, और इसके माध्यम से हम लोग एक बेस्ट wiring को सिलेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। ये wiring को हम लोग comparison करने के लिए एक टेबल फॉर्म किया है हमने, ताकि इसकी सहायता से आसानी से हम लोग सारे wirings को ईजिली समझ पाएँ, उनमें comparison कर पाएँ। तो देखते हैं क्या-क्या है। एक कॉलम में हमने सीरियल नंबर लिखा हुआ है, दूसरे कॉलम में पैरामीटर्स, मतलब जिन जिन चीज़ों का हम लोग को comparison करना है उन चीज़ों को लिखेंगे इन पैरामीटर्स में कि कौन-कौन सी चीज़ें अच्छी है, ख़राब है, इन चीज़ों के बारे में इस पैरामीटर से डिसाइड करेंगे। उसके बाद wiring के पांच कॉलम्स बने हुए हैं, जो कि है cleat wiring, wooden and casing capping, batten wiring, metal sheath and conduit wiring. तो ये पांच wiring हमारे हो गए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं comparison. तो हमारा फर्स्ट पैरामीटर है कॉस्ट। कॉस्ट का मतलब कीमत, उसका कितना खर्च होगा, कितना खर्च आता है, इस चीज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो इसमें देखते हैं क्लिट wiring. क्लिट wiring क्योंकि एक टेम्परेरी तरीके का wiring होता है, इसलिए इसकी जो कॉस्ट है वो बाकी wirings के comparison बहुत ही कम होती है। तो हमारे क्लिट wiring का जो कॉस्ट है वो क्या होता है, वेरी लो, बहुत ही कम। Wooden casing and capping wiring, क्योंकि वुडन केसिंग में उसके केसिंग और कैपिंग दोनों तरीके के लिए हमको सिस्टम चाहिए, दोनों तरीके के लिए वुडन का एक स्ट्रक्चर चाहिए, तो इसके लिए जो कॉस्ट है वो एकदम कम नहीं होता है, बल्कि बीच का होता है, मीडियम, मॉडरेट लेवल में इसमें खर्च होता है। मॉडरेट का मतलब मीडियम या फिर मध्यम तरीके का खर्च आता है। Batten and TRS wiring. Batten wiring में क्या करते हैं, एक वुडन बैटन के ऊपर wirings को हम लोग क्लिपिंग करके उसका एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो ये हो गया बैटन wiring. क्योंकि इसमें कोई कवरिंग नहीं होता इसलिए इसका कॉस्ट उतना ज़्यादा नहीं होता है, नॉर्मल ही होता है। तो बैटन wiring का जो कॉस्ट है वो भी कितना हो जाएगा, लो होगा।
मेटल शीथ wiring, इस wiring में पूरे डिफरेंट कंडक्टर्स होंगे, उन्हें एक मेटल शीथ के द्वारा कवर किया जाता है जिसमें ज़्यादा खर्च आएगा और इस मेटल शीथ इस मेटल शीथ को साथ ही साथ अर्थिंग भी, प्रॉपर अर्थिंग भी प्रोवाइड करना पड़ता है। तो इसके लिए जो इसकी कॉस्ट आएगी मेटल शीथ wiring की, वो वो काफ़ी हाई होती है। उसके बाद है आखिरी हमारा कंडक्ट wiring, वाहक नलिका wiring. तो इस कंडक्ट wiring में क्या होता है, इसका जो कॉस्ट है वो सबसे ज़्यादा होगा, वेरी हाई, क्योंकि इसमें एक कंडक्ट या फिर एक वाहक नली का यूज़ करेंगे और ये अगर मेटल की वाहक नली यूज़ करते हैं तो इसका कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो इसकी कॉस्ट जो है वेरी हाई होगी, बहुत ज़्यादा होगी। तो ये हमने देखा कि कॉस्ट के हिसाब से सबसे जो सस्ता है वो है क्लिट wiring और सबसे जो ज़्यादा महंगा है वो है कंडक्ट wiring. ये तो हो गया हमारे कॉस्ट का comparison. उसके बाद देखते हैं हम वोल्टेज का। दूसरा पैरामीटर है हमारा वोल्टेज, मतलब किस किस तरीके की wiring कितने वोल्टेज रेटिंग पर यूज़ की जा सकती है, इस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो जो क्लिट wiring है, जो क्लिट wiring है वो लेस वोल्टेज के लिए यूज़ होता है। जो घरेलू हमारा वोल्टेज होता है 240, ये 220 से 240, तो इसी के बीच यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या होगा, लेस वोल्टेज के लिए यूज़ होगा। जो वुडन केसिंग एंड कैपिंग है ये भी लेस वोल्टेज के लिए, मतलब एक कम वोल्टेज के लिए यूज़ होगा। जो बैटन wiring है वो भी हमारा कम वोल्टेज पर यूज़ होगा और मेटल शीथ wiring है ये भी कम वोल्टेज पर यूज़ होगा। मतलब जो हमारा cleat wiring, wooden casing and capping, batten wiring, metal sheath, ये चारों ही हमारे जो हैं कम वोल्टेज पर यूज़ होने वाले wiring हैं। इसके बाद जो देखते हैं कंडक्ट wiring, लास्ट है कंडक्ट wiring. तो ये कंडक्ट wiring को कम या फिर मीडियम रेंज पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो सिर्फ कंडक्ट wiring को बस मॉडरेट लेवल पर, मीडियम लेवल पर यूज़ कर सकते हैं मीडियम वोल्टेज के लिए। बाकी के जो सारे चारों wiring है ये बहुत ही लो वोल्टेज, जो घरेलू वोल्टेज होता है हमारा 240 वोल्ट, यहीं तक के बस यूज़ में लाया जा सकता है, यहीं तक बस यूज़ कर सकते हैं, 240 तक बस यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखते हैं एजिंग, इनका जीवन काल, मतलब ये कितने लंबे समय तक यूज़ में लाया जा सकता है, कि इसका जो एज है ये कितना लंबे समय तक रहेगा, इसको देखते हैं। तो पहला है हमारा क्लिट wiring में वेरी लेस, जो इसका एजिंग है, जो इसका जीवन काल है वो बहुत ही कम होता है। ये एक टेम्परेरी तरीके का wiring है, इसे तो लॉन्ग लास्टिंग में वैसे भी यूज़ नहीं करते हैं। तो इसका जो जीवन काल है, इसका जो एज है वो होगा वेरी लेस, बहुत ही कम होगा। वुडन वुडन केसिंग कैपिंग का जो लाइफ है वो ना ही बहुत कम है, ना ही बहुत ज़्यादा है। एक प्रॉपर टाइम के बाद इसमें मॉडिफिकेशन इसका जो है मेंटेनेंस करना ही पड़ता है। तो इसका जो एज है, इसका जो लाइफ टाइम है, ये है मीडियम। और सेम इसी तरीके से बैटन और लीड शीथ, इन तीनों का जो लाइफ टाइम है वो मीडियम है। बहुत ज़्यादा लंबे समय तक नहीं होता है, दस, बारह से पंद्रह साल, बीस साल तक के होता है। इसके बाद अगर सबसे ज़्यादा टिकाऊ बोलें, सबसे लंबे समय तक जिसका लाइफ टाइम होगा, जो लॉन्ग लास्टिंग होगा, वो है हमारा कंडक्ट wiring. कंडक्ट wiring में कंडक्ट wiring जो है बहुत लंबे समय तक मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें, और साथ ही साथ ये बहुत लंबे समय तक टिकाऊ भी रहता है, लंबे समय तक इसको यूज़ में लाया जा सकता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं जो है हमारा चौथा पैरामीटर, एरिया ऑफ एप्लीकेशन। मतलब इसको किस किस क्षेत्र में उपयोग किए जाते हैं इन सारे वायरिंग्स को, उसके बारे में हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे। एरिया ऑफ एप्लीकेशन में उपयोग का क्षेत्र। तो सबसे पहले क्लिट wiring को देखते हैं। क्लिट wiring को हम लोग टेम्परेरी इंस्टॉलेशन के लिए यूज़ करते हैं। मतलब जो भी अनिश्चित wiring होता है, जो हमारा अस्थिर, जो कि परमानेंट नहीं होता, टेम्परेरी मतलब अस्थिर, जिसे हमेशा के लिए हम लंबे समय तक यूज़ नहीं करते, तो ऐसी जगह पर टेम्परेरी इंस्टॉलेशन, जैसे कि कोई नई बिल्डिंग बन रही है तो वहाँ पर जो एक्स्ट्रा इक्विपमेंट्स को चलाने के लिए जो टेम्परेरी तरीके से इंस्टॉलेशन करेंगे तो वहाँ पर हम क्लीट wiring का यूज़ करेंगे। वुडन केसिंग कैपिंग में देखते हैं domestic, office and administrative buildings, मतलब आवासीय जो हमारे घर हैं या फिर हो गया ऑफिस, कार्यालय, एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स, कोई भी प्रशासनिक या फिर इस तरीके का जो आ, हमारा बिल्डिंग है या फिर इंडस्ट्री वगैरह में भी देख लीजिए, यहाँ पे भी वुडन केसिंग कैपिंग का यूज़ कर सकते हैं। ये क्योंकि भरोसेमंद है वुडन केसिंग एंड कैपिंग, इसे ये बहुत शॉर्ट टर्म नहीं होता है, इसके वजह से वुडन केसिंग कैपिंग को हम लोग घरेलू यूज़, कार्यालय में यूज़ के लिए कर सकते हैं। उसके बाद आता है बैटन wiring. बैटन wiring में क्या है, बैटन wiring का यूज़ कहाँ पर करते हैं, डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रीज, घरेलू और कोई भी हमारे व्यावसायिक जो बिल्डिंग होंगे, इंडस्ट्रीज, वहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद चौथा देखते हैं मेटल लीड शीथ wiring. इसके, इसका जो एरिया ऑफ एप्लीकेशन होगा, इसके जो उपयोग का क्षेत्र होगा वो किस चीज़ के लिए होगा, केबल सर्विस कनेक्शन। क्योंकि इसमें मेटल शीथ होती है, ये बहुत, इसका जो आउटर लेयर है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है और कोई भी मैकेनिकल डैमेज, कोई भी बाहरी जो इंजरीज आएंगी उन सभी से बचा सकता है। तो इसलिए हम लोग इसे ज़्यादातर केबल के लिए यूज़ करते हैं, केबल सर्विस में इस तरीके के वायर का यूज़ करते हैं। लास्ट में आता है हमारा conduit wiring, godown, work places and social buildings. ऐसे जगह जहाँ पर हम ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं रख सकते, जहाँ पर हमें भरोसे का ज़्यादा ज़रूरत होता है कि इस तरीके की wiring में फॉल्ट कम आएँगे या फिर जो हमारे फायर हजार्ड्स वगैरह भी रहेंगे वो कम होंगे, तो उस तरी उस उस स्थान पर हम कंडक्ट wiring का यूज़ करते हैं। जैसे गोडाउन हो गया, गोदाम वगैरह में, वर्किंग प्लेसेस में, या फिर कोई भी जो सामाजिक जो हमारे भवन रहेंगे वहाँ पर हम कंडक्ट wiring का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट पैरामीटर है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी मतलब विश्व विश्वसनीयता। रिलायबिलिटी मतलब विश्वसनीयता, मतलब किस तरीके की wiring पर हम ज़्यादा भरोसा कर सकते हैं किसी भी यूज़ में लाने के लिए, तो इसका कंपैरिजन हम देखते हैं क्या है। क्लिट wiring तो पहले ही टेम्परेरी wiring है, तो इस पर ज़्यादा भरोसा तो कर नहीं सकते, इसलिए इसका जो रिलायबिलिटी है वो बहुत कम होता है। वुडन केसिंग कैपिंग और बैटन दोनों ही हमारे मीडियम तरीके की wiring है, जिस जो कि घरेलू यूज़ के लिए भी अच्छे होते हैं। तो ये दोनों जो रिलायबिलिटी विश्वसनीयता के दृष्टिकोण से दोनों अच्छे होते हैं, बोथ are good. उसके बाद मेटल शीट wiring में आते हैं, तो ये भी एक अच्छा है, अच्छे तरीके का wiring है। इसका जो है इस पर हम लोग ट्रस्ट कर सकते हैं कि इस wiring में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, तो इसका भी जो रिलायबिलिटी है वो मीडियम है। अब देखते हैं कंडक्ट wiring, जिसका रिलायबिलिटी सबसे बेस्ट है। सारे तरीके की wiring में सबसे बेस्ट अगर हम लोग किसी wiring पे भरोसा कर सकते हैं तो वो है हमारा कंडक्ट wiring. इसी सीक्वेंस में अगले पैरामीटर को देखते हैं, प्रोटेक्शन फ्रॉम मॉइस्चर, नमी से बचाव। कौन से तरीके की wiring नमी से किस कितना नमी से बचने के लिए कितना इफेक्टिव है, कितना असरकारक है, इसे हम लोग यहाँ पर देखते हैं। जो क्लीट wiring है ये तो पहली बात ये पहले ही स्टेज में फेल हो जाता है, ये मॉइस्चर के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है, प्रोटेक्शन जो है मॉइस्चर से बिल्कुल नहीं करता है। तो ये हो गया नो, ये प्रोटेक्शन ये मॉइस्चर से प्रोटेक्शन नहीं करता। वुडन केसिंग कैपिंग में क्योंकि इसमें कैपिंग होती है तो ये थोड़ा बहुत हमारा जो है नमी से बचाव कर सकता है, इसलिए जो इसमें नमी से बचाव का टर्म है वो है, जो नमी से बचाव का चांस है वो कम होता है, less. Batten wiring, batten wiring में मॉइस्चर से प्रोटेक्शन एक ठीक ठाक लेवल पर हो सकता है, इसलिए हम कहते हैं कि ये मॉइस्चर से बचाने में गुड है, मतलब ठीक है, ओके है। कंडक्ट wiring, conduct wiring में क्या देखेंगे, मॉइस्चर से बचाने में वेरी लेस, ये वेरी लेस नहीं होगा, ये बाय मिस्टेक है वेरी लेस, जबकि कंडक्ट wiring तो मॉइस्चर प्रोटेक्शन में काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि ये पूरा क्लोज्ड होता है, तो ये बहुत अच्छा होगा, गुड।
इसके बाद जो हमारा आखिरी पैरामीटर है, जो कि है फायर हजार्ड्स के चांसेस, मतलब आग लगने के कितने चांसेस हैं किस wiring में, उसका कंपैरिजन हम यहाँ पर करेंगे। जो क्लिट wiring है, ये पहली बार ये पूरी तरीके से ओपन wiring होता है, तो इसमें कोई भी हमारा कहीं पे भी फॉल्ट आएगा तो तुरंत हम लोग ये विजिबल होगा, इसे तुरंत देख सकते हैं। इसलिए इसमें जो फायर है हजार्ड्स है, जो आग लगने का चांसेस है वो बहुत कम होता है, ऑलमोस्ट नहीं होता है। वुडन केसिंग कैपिंग में क्या होगा? वुडन केसिंग कैपिंग में कोई भी शॉर्ट सर्किटिंग होने पर जो वुडन है वो उस आग को और सपोर्ट करेगा, क्योंकि वुडन में भी आसानी से आग लग लग सकता है, तो इसमें आग लगने के जो चांसेस हैं वो मीडियम होता है। बैटन wiring में आग लगने के चांसेस बहुत कम होंगे। मेटल शीट wiring में भी बहुत कम होता है, क्योंकि इसमें एक लिड शीट जो है ऊपर में लगी होती है, लेस। उसके बाद है कंडक्ट wiring, जिसमें कि क्योंकि ये पूरा क्लोज्ड तरीके का wiring है, इसमें जो आग लगने की संभावना है वो कम होती है। तो ये हो गया हमारा कंपैरिजन। इससे हम लोग ये देख सकते हैं कि कंडक्ट wiring जो है काफ़ी जगह पर ज़्यादा एक्टिव है, कंडक्ट wiring जो है काफ़ी जगह पर बहुत बेहतर है, लेकिन कंडक्ट wiring को हर जगह हम लोग उसके परफॉर्मेंस के हिसाब से चूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये इकोनॉमिकली बहुत हाई होता है, इसको लगाने के लिए बहुत खर्च लगता है। तो इसके वजह से ऐसे स्थान जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सेफ्टी का ज़रूरत होगा वहाँ पर हम लोग कंडक्ट wiring को यूज़ करेंगे। अदरवाइज़ हम wooden casing capping batten wiring से काम चला सकते हैं। कंडक्ट wiring जैसे लेबोरेटरीज वगैरह हो गए जहाँ पे एक्सप्लोजन होने का ज़्यादा चांस हो सकता है, तो ऐसे ज़्यादा सेफ स्थानों पर कंडक्ट wiring का यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया हम बेसिक कंपैरिजन है सारे वायरिंग्स के बीच में। इसके बाद हम लोग कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में भी देख बात करेंगे, कुछ ऐसे ऐसे चीज़ों के बारे में भी डिस्कशन करेंगे जिन पॉइंट्स को हम लोग को किसी भी wiring को सिलेक्ट करते समय ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला टॉपिक जो कि है सिलेक्शन ऑफ wiring. तो ये है सिलेक्शन ऑफ wiring. किसी तरीके के wiring को सिलेक्ट करने के पहले हमें बहुत सारे फैक्टर्स को दिमाग में रखना पड़ेगा कि इन इन चीज़ों को हम लोग को ध्यान में रखना है, उसके बाद ही हम लोग एक प्रॉपर तरीके का सिलेक्शन कर सकते हैं wiring का। तो चलिए देखते हैं क्या क्या किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए हमें। Wiring का सिलेक्शन करते समय हमें फॉलोइंग पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो जो है सबसे बेसिक बेसिक पॉइंट है वो है सुरक्षा, क्योंकि अगर किसी भी wiring के सिलेक्शन से किसी भी ह्यूमन को कोई भी तरीके का जो नुकसान होगा तो पहला जो हमारा इम्पोर्टेंट फैक्टर रहेगा जिसको हमको वायर का सिलेक्शन करने के समय ध्यान रखना है वो है हमारा सेफ्टी।
सेफ्टी, सुरक्षा। सेफ्टी का मतलब सुरक्षा। किसी भी इलेक्ट्रिकल इंस्टीट्यूट, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज़, किसी भी इलेक्ट्रिकल इंस्टीट्यूट, इंडस्ट्रीज़ या फिर घरों में किसी भी तरीके का इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन के ख़राब होने की स्थिति में झटका लगने का खतरा या फिर स्पार्किंग के वजह से आग लगने का खतरा रहता है। मान लीजिए कि किसी wiring में कहीं पर इंसुलेशन ख़राब हो जाता है, दो वायर्स जो हैं आपस में कनेक्शन में आ जाते हैं, आपस में कांटेक्ट में आ जाते हैं, तो क्या होगा? पहली बात तो उसमें शॉर्ट सर्किटिंग का खतरा रहेगा और शॉर्ट सर्किटिंग से स्पार्किंग या फिर आग लगने का भी खतरा हो सकता है। और अगर बाई चांस किसी सिंगल कंडक्टर का इंसुलेशन ख़राब भी हो गया है तो ह्यूमन बॉडी के कांटेक्ट में आने से उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगने का जो है खतरा ये भी हो जाएगा। तो हमारा जो पहला, किसी भी इंस्टीट्यूट का जो पहला आवश्यकता रहेगा, पहली जो नीड रहेगी वो रहेगी हमारे कंज्यूमर की सेफ्टी। जो यूज़ कर रहा है कंज्यूमर, जो इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ कर रहा है, उसकी सेफ्टी हमारा पहला टारगेट होगा, पहला पॉइंट होगा, पहला फैक्टर जो हम ध्यान में रखेंगे वो होगा हमारा सेफ्टी। <clears throat> Wiring का सिलेक्शन करते समय सेफ्टी को पहली प्राथमिकता दी जाती है। यहाँ पर लिखा है wiring को सिलेक्शन करते समय सेफ्टी को पहली प्राथमिकता दी जाती है। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि सेफ्टी को हम फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे किसी भी wiring के सिलेक्शन में। इसलिए ऐसे प्लेसेस जहाँ पर आग लगने का डर होता है कंडक्ट wiring का यूज़ करते हैं। जहाँ पर आग लगने का ज़्यादा चांसेस होता है वहाँ पर जनरली हम कंडक्ट wiring का यूज़ करेंगे, क्योंकि प्रीवियस हमने टेबल में देखा कि आग लगने का जो चांसेस है, फायर हजार्ड्स का चांस है, वो कंडक्ट wiring में सबसे कम होता है। तो इसलिए ऐसे जगह पे हम लोग कंडक्ट wiring का यूज़ करते हैं। इसके बाद जो सेकंड फैक्टर है जो कि हमें माइंड में रखना होगा किसी भी wiring के सिलेक्शन में, वो है मैकेनिकल प्रोटेक्शन, मतलब यांत्रिक बचाव। ऐसे स्थान जहाँ पर वायर्स को कहीं से भी डैमेज हो सकता है तो वहाँ पर हम लोग इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। जब मैकेनिकल डैमेज की वजह से वायर्स के टूटने या कटने की संभावना होती है, वहाँ हमेशा ऐसे wiring का यूज़ करते हैं जिसमें तार किसी आवरण के अंदर हो। अगर तार जो है हमारा ऐसे खुले ही प्लेसेस पे लटकता रहेगा तो कोई भी चीज़ों में फंस कर या फिर कोई भी चीज़ों में अटक कर वो वायर टूट जाएगा और पहली बात तो सप्लाई की कनेक्टिविटी टूट जाएगी। साथ ही साथ अगर दो वायर्स के, दो वायर्स जो है शॉर्ट सर्किटिंग में आ गए तो फिर फायर हजार्ड्स होने का चांस बढ़ जाएगा। तो ये जो है मैकेनिकल प्रोटेक्शन भी सबसे मेन पॉइंट है किसी भी wiring में। और किसी भी यांत्रिक बचाव के लिए हम लोग क्या करते हैं, ऐसे जगह, ऐसे तार का यूज़ करते हैं जिसमें वो तार किसी आवरण के अंदर हो। लाइक कंडिट wiring या फिर वुडन केसिंग कैपिंग wiring, इस तरीके का wiring को यूज़ कर सकते हैं जो कि किसी कवर से ढका हुआ हो, ये वायर्स हमारे डायरेक्ट खुले ना हो। इसलिए वर्किंग प्लेस या फिर लेबोरेटरीज में हमेशा कंडिट wiring का यूज़ करते हैं। जो वर्किंग प्लेस होता है या फिर लैब में कंडिट wiring का हम लोग यूज़ करते हैं मैकेनिकल डैमेज से प्रोटेक्शन के लिए। इसके बाद ये हमारे दो फैक्टर्स हो गए जो कि हमको ध्यान में रखना है। पहला तो हो गया सेफ्टी, दूसरा हो गया मैकेनिकल प्रोटेक्शन। इसके साथ ही साथ जो नेक्स्ट फैक्टर है जो कि हमें ध्यान में रखना है वो है वो है तो तीसरा है अपियरेंस। अपियरेंस मतलब दिखावट। उस तार को किसी भी wiring को फिट करने से उसका जो लुक आएगा, कैसा दिखेगा वो, ये भी तो ज़रूरी है। कहीं पर भी कोई भी तार लटकते रहेगा तो बिल्कुल में भी उसकी खराबी आ जाएगी। तो जो तीसरा फैक्टर है वो भी है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी संस्थान में की गई wiring को दिखने में भी सुंदर होना चाहिए। जो उसका लुक है वायर का वो भी सुंदर होना चाहिए। इसलिए अगर सरफेस पर wiring की जाती है तो क्लिट या वुडन केसिंग कैपिंग नहीं की जाती, बल्कि पीवीसी बैटन या फिर कंडिट wirings की की जाती है ताकि वायर या केबल ना दिखे। अगर कहीं पर भी हम सरफेस में wiring कर रहे हैं तो क्लीट या वुडन केसिंग कैपिंग को अगर हम लोग फिट करते हैं तो वो लुक वाइज उतनी अच्छी नहीं दिखती। किसी बिल्डिंग का जो लुक है वो इस इस तरीके की wiring से ख़राब दिख सकता है। तो ऐसी जगह पर हम लोग पीवीसी बैटन wiring का यूज़ करेंगे जो, या फिर कंडिट wiring का यूज़ करेंगे। कंडिट wiring में भी जो हमारा सेकंड तरीके का wiring होता है जो कि वॉल के अंदर लगाया जाता है, इस तरीके का wirings यूज़ करेंगे कि वो बाहर से ना दिखे। इसके बाद जो चौथा फैक्टर है वो है हमारा परमानेंसी। परमानेंसी मतलब स्थायित्व। अब किसी भी wiring का सिलेक्शन में ये मैटर, ये भी बहुत मैटर करता है कि हम उसे परमानेंट रखने के लिए कर रहे हैं या फिर किसी टेम्परेरी वर्क के लिए कर रहे हैं। तो अगर हम लोग घरेलू wiring करते हैं, अगर हम लोग घरेलू wiring करते हैं तो वो हमेशा हमें परमानेंट ही करना चाहिए, क्योंकि घरेलू wiring में हम लोग बार-बार उसका मेंटेनेंस नहीं करा सकते, बार-बार उसमें प्रॉब्लम होने पर इंटरप्शन होगा। Wiring सिस्टम हमेशा परमानेंट होना चाहिए, एयर, स्मोक, मॉइस्चर एक्सेट्रा से ख़राब होने वाले नहीं होने चाहिए। इस बातों का भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि ताकि उस पर धुएँ का, मॉइस्चर का, गवर्नमेंट में जो नमी है उन सभी का असर ना हो, तो इस तरीके का wiring हमें यूज़ करना चाहिए।
इसके बाद हम देखते हैं अगला जो हमारा फैक्टर है वो है ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी का मतलब है टिकाऊपन। उस जो तरीके का जो wiring यूज़ कर रहे हैं वो कितना टिकाऊ है, ये भी एक फैक्टर है जो कि हमें माइंड में रखना होगा किसी भी wiring के सिलेक्शन में। wiring सिस्टम हमेशा टिकाऊ होना चाहिए, इसलिए किसी भी बिल्डिंग की wiring के लिए क्लिट wiring का यूज़ नहीं करते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि किसी घर में, किसी बिल्डिंग में हम लोग wiring कर रहे हैं तो टेम्परेरी wiring तो कर नहीं सकते हैं। टेम्परेरी wiring में पहली बात तो खतरा बहुत ज़्यादा हो जाता है, किसी भी इंसुलेशन का ख़राब होने से शॉक लगने का या फिर किसी भी वायर के फंसने का, इधर उधर का कुछ भी बहुत सारा जो है फैक्टर हमारे सामने आता है, तो ये तो वैसे भी सूटेबल नहीं होता। तो हमें ऐसे wiring का यूज़ करना चाहिए जो कि टिकाऊ हो, साथ ही साथ सेफ भी हो। जैसे क्लीट wiring को हमेशा सिर्फ टेम्प्रेरी वर्क में यूज़ करते हैं, किसी घर वगैरह में क्लीट wiring का हम लोग यूज़ नहीं करते। ये तो हो गए हमारे पांच फैक्टर्स। इसके बाद नेक्स्ट फैक्टर है हमारा जो कि है इनिशियल कॉस्ट, प्रारंभिक लागत। अब हम कोई भी wiring कर रहे हैं उसे उसे सेटअप करने में कितना खर्च आएगा, उन सब चीज़ों को भी ध्यान में रखना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं कि अच्छी wiring के अच्छी wiring करना है इसके चक्कर में हम यही भूल गए कि उसमें खर्च कितना आने वाला है। हमें अपना बजट भी देखना पड़ेगा, साथ ही साथ सेफ्टी फैक्टर्स भी देखने पड़ेंगे। तो ये ध्यान में रखना होगा कि हम ऐसे ऐसे wiring का चूज़ करें, ऐसे wiring का सिलेक्शन करें जो कि रेट में भी कम हो लेकिन उसका परफॉर्मेंस भी अच्छा हो। लो इनिशियल कॉस्ट लेकिन बेस्ट परफॉर्मेंस वाले wiring का सिलेक्शन करना चाहिए। प्राइवेट बिल्डिंग में जनरली बैटन wiring का यूज़ करते हैं, जबकि कंडक्ट wiring इससे भी अच्छी होती है लेकिन कॉस्ट बहुत अधिक होता है। जो हमारे प्राइवेट बिल्डिंग्स हैं उसमें हमको ज़्यादा परमानेंट wiring चाहिए, लेकिन हम लोग हर जगह अगर कंडक्ट wiring का यूज़ करेंगे तो हमारा बजट इतना हाई हो जाएगा, उसका जो इनिशियल कॉस्ट है वो इतना हाई हो जाएगा कि पूरा बजट ही बिगड़ जाएगा। तो इसके वजह से हम ऐसे wiring का सिलेक्शन करेंगे जो कि क्वालिटी वाइज अच्छा हो लेकिन रेट के हिसाब से भी ठीक हो। इसलिए कंडक्ट wiring की जगह पे हम लोग ज़्यादातर बैटन wiring का किसी प्राइवेट बिल्डिंग्स में यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि कंडक्ट wiring का जो कॉस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। अब नेक्स्ट फैक्टर है मेंटेनेंस, रख रखाव। wiring सिस्टम इस तरीके से सिलेक्ट करना चाहिए जिसका मेंटेनेंस इजी हो और मिनिमम कॉस्ट वाला हो। अब हम लोग कोई भी wiring सिलेक्ट कर लिए हैं और हर पंद्रह दिन में उसमें कोई मेंटेनेंस लग रहा है तो इस तरीके का wiring तो बिल्कुल सूटेबल नहीं होगा।
तो ऐसी wiring को सिलेक्ट करेंगे ताकि जिसका मेंटेनेंस भी आसान हो और बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस ना करना पड़े, साथ ही साथ उसका जो कॉस्ट है वो भी नॉर्मल हो। तो ये हो गया हमारा अगला फैक्टर जो हमें दिमाग में रखना है, वो है मेंटेनेंस। उसके बाद आता है एसेसिबिलिटी, मतलब सुलभता। ऐसी wiring सिस्टम सिलेक्ट करेंगे जिससे हम लोग आवश्यकता अनुसार चेंजेस और मेंटेनेंस पॉसिबल हो। ऐसा wiring सिस्टम सिलेक्ट करना चाहिए जिसमें आवश्यकता अनुसार चेंजेस और मेंटेनेंस पॉसिबल हो। एसेसिबिलिटी का मतलब हो गया हमारा सुलभता। अगर मान लीजिए कोई भी wiring में हमें कोई एक्स्ट्रा एक्सटेंशन करना है, किसी wiring को और नए कनेक्शन देना है, उसमें और कहीं पर से एडिशन करना है, तो इसके लिए भी हम आसानी से इन चीज़ों को कर पाएँ। उसमें कोई भी चेंजेस करेंगे, कहीं से wiring जोड़कर अलग जगह सप्लाई देना है, तो ये सारे काम भी आसानी से हो पाएँ, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखेंगे। पता चला कि एक बार wiring कर दिए, उसमें कोई कनेक्शन और लेना है कनेक्शन, तो बहुत प्रॉब्लम हो गया या फिर बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो गया, तो ये उतना सुटेबल नहीं होगा। तो इसके लिए हम इस बात का भी ध्यान रखेंगे ताकि उसमें कुछ जो है हमारे नीड के हिसाब से कोई भी चेंजेस करना हो तो वो हम कर सकें। ये तो बहुत ही मेन फैक्टर है कि wiring सिलेक्ट करने का जो रीज़न है, जो wiring हम लोग किस चीज़ के लिए सिलेक्ट कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। क्योंकि अगर हमें पता है कि हम लोग एक कंस्ट्रक्शन जो जहाँ का एक जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है ऐसे बिल्डिंग पे wiring यूज़ कर रहे हैं, तो उस पर हर हम एक टेम्परेरी तरीके का wiring यूज़ करेंगे, और किसी भी जो परमानेंट बिल्डिंग होगा उस पर हम अलग तरीके का wiring यूज़ करेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि wiring का जो सिलेक्ट करने का तरीका है वो इस बात पर भी डिपेंड करना है कि जो हमारे बिल्डिंग है वो किस टाइप की है, किस तरीके के बिल्डिंग में हम wiring को यूज़ कर रहे हैं, ये उसका एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बिल्डिंग अगर डोमेस्टिक, इंडस्ट्रियल या फिर वर्किंग ऑफिस, इन सब चीज़ों के बारे में हो तो इससे भी जो हमारा wiring का सिलेक्ट करने का तरीका है वो भी इफेक्ट होता है, क्योंकि अलग-अलग जगह पर हम लोग अलग-अलग तरीके का wiring अलग-अलग ज़रूरतों के हिसाब से करेंगे। According to their need wiring सभी जगह अलग-अलग प्रकार की यूज़ होंगी। उनकी ज़रूरतों के हिसाब से हम लोग अलग-अलग तरीके का wiring यूज़ करेंगे। तो ये हो गए हमारे कुछ फैक्टर जो कि हमें wiring के सिलेक्शन में ध्यान रखना है। टोटल नाइन फैक्टर्स हैं जिसे हम लोग किसी भी wiring के सिलेक्शन में ध्यान रखेंगे, जो कि है सेफ्टी, मैकेनिकल प्रोटेक्शन, अपीयरेंस या फिर उसका दिखावट, परमानेंसी, Durability, initial cost, maintenance, accessibility और टाइप्स ऑफ द बिल्डिंग. तो ये हमारे कुछ फैक्टर्स हैं जिनको हमको ध्यान में रखना है और इन सारी बातों को ध्यान रखते हुए हम लोग किसी भी wiring का परफेक्ट सिलेक्शन, परफेक्ट चुनाव कर पाएंगे। तो ये हमने देखा, आज के लेक्चर में हमने देखा कि हमने डिफरेंट डिफरेंट wiring में कौन-कौन से पैरामीटर कम या ज़्यादा हैं, कौन सी चीज़ें किस किस wiring में अच्छी हैं, किस किस रेटिंग में किस तरीके का wiring का यूज़ होता है, ये सारी चीज़ों को हमने पहले कंपेयर किया। उसके साथ ही साथ wiring में, wiring के चुनाव करने में हम लोग को कौन-कौन से बातें ध्यान में रखनी चाहिए, किन-किन चीज़ों पर फोकस करना होगा, ये भी हमने ध्यान दिया, इस बात पर भी हमने डिस्कशन किया। तो आज के लेक्चर में हम लोग जो भी पढ़े हैं उसे एक कॉपी में नोट कर लीजिए, अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए और उसे एक बार रिवाइज़ कर लीजिए ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए कि किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, wiring का कंपैरिजन कैसे होता है, उनके सिलेक्शन में हम लोग किन-किन बातों का ध्यान रखेंगे। तो आज के क्लास में हम इतना ही पढ़ते हैं, इसके आगे के टॉपिक्स को हम लोग देखते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए thank you.